Hello friends, welcome to job updates YouTube channel. Friends, यदि आपने डिग्री या डिप्लोमा कर रखा है mechanical, electrical, electronics, instrumentation, metallurgy, ceramic, chemical, civil engineering से, तो आप सबके लिए एक बहुत ही अच्छी न्यूज़ है। यहाँ पे हम रोजगार की इस कड़ी में बात करने वाले हैं जूनियर इंजीनियर ट्रेनिंग की। तो जी हाँ दोस्तों, हम यहाँ पे कंप्लीट डिटेल्स में देखेंगे। तो चलिए बिना देर किए हम आपको बताते हैं कि TATA Steel की तरफ से जूनियर इंजीनियर ट्रेनिंग की वैकेंसी जारी की गई है। वैकेंसी 8 जनवरी को जारी की गई थी, जो कि हम ब्रांच का अभी तक जिक्र किए हैं। ऐसे छात्र यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। बात करें यहाँ पे मार्क्स की, तो जो मेल कैंडिडेट हैं जनरल के, उनका 60% कम से कम मार्क होना चाहिए डिप्लोमा में। जनरल फीमेल की बात करें 55%, ट्रांसजेंडर की 50%, S C S T community की यहाँ 50% मार्क्स होना चाहिए। जनरल मेल एंड फीमेल की बात करें तो डेट ऑफ बर्थ उनका एक उन्नीस सौ निन्यानवे से 2007 के बीच में होना चाहिए। ऐसे ट्रांसजेंडर की उन्नीस सौ छियानवे से 2007 के बीच में होनी चाहिए और S C S T community की उन्नीस सौ छियानवे से 2007 तक डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए। यहाँ 12 मंथ की आपकी ट्रेनिंग पीरियड रहने वाली है। फिजिकल स्टैंडर्ड मांगा गया है, हाइट एक सौ बावन सेंटीमीटर मेल के लिए और चेस्ट 5 सेंटीमीटर आपको एक्सपेंड करना है। ऐसे ही गर्ल्स के लिए 142 सेंटीमीटर हाइट रखा गया और वेट 40 के जी यहाँ पे रखा गया है। बात करें स्टाइपेंड की, तो जो भी छात्र यहाँ पे सेलेक्ट होंगे उनको सोलह हज़ार पाँच सौ इकतीस रुपये स्टाइपेंड दिया जाएगा TATA Steel की तरफ से। इसके बाद आपको एम्प्लॉयमेंट एंड प्लेसमेंट की बात कर लें तो आपको कंफर्मेशन के चांस बहुत ज़्यादा रहने वाले हैं। बात कर लेते हैं कि आपको अप्लाई कैसे करना है। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, यहाँ से आप डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं या फिर लिंक हम अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स तथा कमेंट बॉक्स में दे देंगे, आप वहाँ से जाकर डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं। बात करें इंपॉर्टेंट डेट्स की, तो आपको 8 जनवरी से 19 जनवरी तक ये फॉर्म आपका अप्लाई होगा और Admit Card 12 फरवरी को रिलीज कर दिया जाएगा और 18 फरवरी को आपका रिटन टेस्ट होने वाला है। ऑनलाइन फॉर्म को सबमिट करने का लास्ट डेट 19 जनवरी 2024 रखा गया है। Application फीस की बात कर लें तो यहाँ पाँच सौ रुपये Application फीस के रूप में रखा गया है। यदि आपने इस फॉर्म को अप्लाई करना है तो सभी कैंडिडेट को पाँच सौ रुपये Application फीस देना पड़ेगा। यहाँ पे मैसेज किया गया है कि जो वोमेन्स हैं, ट्रांस पर्सन्स हैं, S C S T candidate को यहाँ पे इंकरेज किया गया है कि इस फॉर्म को अप्लाई करें। आपका सिलेक्शन प्रोसीजर वही centre based online written test होगा, उसके बाद आपका पर्सनल इंटरव्यू लिया जाएगा, फिर मेडिकल एग्जामिनेशन होगा। ये तीन प्रोसेस है कि आपको सीबीटी टेस्ट देना है, फिर आपका पर्सनल इंटरव्यू होगी, उसके बाद मेडिकल एग्जामिनेशन होगा और फाइनल सिलेक्शन कर लिया जाएगा। तो जो भी छात्र इस फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं और एज लिमिट फुलफिल करते हैं वो इस फॉर्म को जरूर अप्लाई करें। इस वैकेंसी से रिलेटेड यदि कोई कंफ्यूजन हो तो हमको आप मैसेज कर सकते हैं। वीडियो यदि आपके काम की थी तो इसको लाइक कर दें और ऐसे इन्फॉर्मेशन पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो देखने के लिए सभी छात्रों का बहुत बहुत धन्यवाद।